ये गाइस विल्कम बाक टू पेपकोडिंग यूटीव चैनल आज हमें एक बहुत इंड्रस्टिंग कोशन देखने वाले हैं जो की है शेफ एंड प्लोजर ये रिसेंटली अगस्त कोकॉफ में आया था 2021 में तो देखते हैं कि ये कोशन क्या है इस कोशन को देखने के लिए कोशन की डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा इसको ओपन कर लेना है तो ये कोशन पढ़ते हैं देखो कोशन का कहा रहा है यू और गिवन अन एरे ए विद एन इंटेजर्स यू हव तो टेल यू हव तो टेल शेफ वेदर इस एरे इस अंडर मल्टिप्लिकेशन ठीक है अब आपको एक एरे दिरखा है और आपको इतना ही बताना है कि वो खोजन अनर मल्लिकेशन है या नहीं है ठीक है तो देखो जैसे एक्जांपल देखते हैं एक्जांपल सीधा बूट पर ही देखते हैं देखो अब मैं आपको एरे धूं 113 तो ये corazón về मल्टि प्रजांपल है इसका कोई भी सीकुछ उठा है क Raw सब्सक्राइब तो यह क्या हुआए है एक और एक और एक एड़े का एजाम्पल नूँ तो यह देखो यह एक एरे जो किया ख्लोज अंडर मुल्टिप्लिकेशन नेगेटिव एलिमेंट भी हो सकते है ठीक है तो देखो वन इंटू माइनस वन क्या होता है माइनस वन प्रेजेंट है एलिमेंट एरे के अंदर कोईभी सीक्वण्स उठाओ एरे के अंदर सीक्वण्स पता है क्या सब्सक्वण्स कोईभी सब्सक्वण्स उठाले हो उसको प्रोड़क्ट कर दो अगर वह प्रोडुक्ट के लिए में प्रेजेIONन है तो हम बोलेंगे कि वह एरे ईरे क्लोज अन्डर मुल्टिप्लिकेश तो यह question sound बहुत मुश्किल कर रहा है पर actually में है बहुत ही मतलब आपको एक logic दिखना चाहिए वह logic दिख गया तो यह question should solve है basically math का question है and math questions में क्या होता है code ज्यादा लंबा नहीं होता बस आपको logic logic सोचना होता है code तो only five six lines कहीं होता है ठीक है तो आप वीडियो को पॉस करके logic सोचो ठीक है अगर आप सोचो के तो मैं guarantee करता हूँ कि यह हो जाना चाहिए पर अगर नहीं होता फिर भी तो वीडियो प्ले करना और अब मैं solution इसका बताता हूँ कि इसको कैसा solve करना है ठीक है देखो हम बोल रहे है array is close gender multiplication ठीक है अगर मैं कोई array दे दूं two three two comma three तो इसको close gender multiplication बनाने के लिए क्या करा जाएगा ठीक है इस way में सोचते है कि इसको अगर मैं close multiplication लाने के लिए कोशिश करूं तो क्या किया जाएग देखो two three है तो two into three array में present होना चीए six आया इसका मतलब two into six और three into six भी array प्रेजेंट होना चीए तो two into six kai twelve फिप्रेजेंट होना चीए three into six का थी इंटू six eighteen eighteen भी प्रेजेंट होना चीए two into three into six भी प्रेजन वना चीए ना क्योंकि एज अ होल भी तो एक सीक्वेंस है ना तो यह क्या हो गया 6 इंटो 6 36 36 भी प्रेजेंट होना चीए वैसे ही अब इन तीनों अलिमेंट को भी बनाओ तो इंटो 12 भी प्रेजेंट होना चीए तो मतलब 24 भी प्रेजेंट होना चीए हम देख रहे हैं कि यह कभी बन ही नहीं पाएगा तो एक सिंपल सा मैं लॉजिक डिवाइस करता हूं इससे ही हमें यह पता चलता है कि अगर एक एरे में बाड वर्ड का का काउंट बाड काउंट ग्रेटर दन इकोल टू है तो वो एरे कभी भी क्लोजेंटर मल्टिप्लिकेशन नहीं बन जाएगा यह एक इंफाइनाइट सीक्वेंस बन जाएगा और ऐसे आप जितने वर्जी आड करते रहो आगे से आगे से आगे कि सीक्वेंस आप मल्टिप्लिकेशन करने ही पड़ेंगे ताकि उनके प्रोडक्ट को आप अड कर पाओगा यह में उसको बना ही नहीं पाओगे इस चारे को जितनी आप बनाने कुशिश करोगे उतनी बात भी घड़ती जाएगे तो अगर बैड का क्या मतलब हुआ बैड वन लेलू कोई भी element less than minus one लेलू तो वो भी एक bad element ठीक है देखो कोई भी element का count अगर समझेलो कोई भी array लेलो कोई भी array लेलो उसमें अगर minus one से छोटे और one से बड़े एक या दो या दो से जाधा elements वो तो वो कभी close general multiplication बन ही नहीं पाएगा क्योंकि वो जो elements है वो अपस में multiply होंगे हैं फिर उनका जो product हाएगा वो उन दोनों के साथ multiply होगा फिर उसका product हैगा तो वो न दोनों के साथ multiply होगा एक example लेते हैं एक एक्जामपल ले लेते हैं कि एक एरेल लेते हैं इसमें हम वन डालेंगे जीरो डालेंगे और हम डालेंगे माइनस टू और डालेंगे थ्री उसका बैड काउंट क्या है यह एक बैड ऐलिमेंट और यह भी एक बैड ऐलिमेंट है ठीक है तो बैड काउंट क्या हो गया है तो देखते हैं क्या इस एरो को हम मैने क्या करा है . वैसे ही फ्री प्रेजेंट है और ब्रेजेंट है ठील होने न ही इसिए है तो हम हम इहाब माइनस शिक्स डाल देंगे अब सिक्स्ट को ख़ो जन्र मोल्टिप्लिक्शन आने के लिए हमें गरना पड़ेगा माइनस टूइंटो माइनस सिक्स ट्यफ डालना पड़ेगा फिर इन दोनों को ख्रवग्लोग को ब्लूट के सिनल गालो है ना है तो एंका पता चल रहा है कि कोई भी element है ना कोई भी bad count greater than equal to two होगा तो of course जो उसका close gender multiplication वाला array होगा जो बनाएगा अगर bad count greater than equal to two है तो वो of course एक infinite size के array को represent करेगा वो कभी end ही नहीं होगा यह elements add होते चले जाएंगे पर हमें end मिल रहा है end का मतलब कि हमें limited number of elements है हमारे array में तो इसका मत लब कि हम यह device करते हैं कि अगर bad count greater than equal to two हो तो माइनस तो आप see out कर दो zero see out कर दो zero basically print कर दो print zero मतलब possibly नहीं है इसको हम एक finite set में रखना more than bad count वाल elements को possibly नहीं है पर हाँ एक bad element हो सकता है जाब यहां से मैं एक वो निकालओगा कि अगर अगर bad count bad ग्रेटर देन टू है ग्रेटर देन इकल टू है तो जीरो प्रेंट कर दो ठीक है तो जीरो प्रेंट कर दो ठीक है यहाँ पर जीरो प्रेंट कर दो ठीक है और अगर बैड ग्रेटर देन इकल टू नहीं है तो हम इस केस में आते हैं कि भाई बैड लेस देन इकल टू वन ठीक तो भी वो कभी नहीं बना पाएंगे एक दूसरे के साथ कोई बीगोट क्योंकि देखते हैं, अगर मैं इसमें माइनस वन टू यह एक एरे लू तो आपको माइनस टू ऐड़ करना पड़ेगा, माइनस टू आड़ कर लोगे हैं, तो आपको टू इंटू minus two four add करना पड़ेगा minus four add करना पड़ेगा फिर minus two into four eight add करना पड़ेगा फिर ऐसे दुबारा लेको bad count तो बड़ा हो गया ना जैसी आपने ये कर ला तो minus one के साथ कोई भी bad element हो तो बड़ा हो जाएगा तो यहां से क्या device करेंगे कि if minus one count greater than zero है है ना and bad भी greater than zero है तो हम क्या कर देंगे हम see out कर देंगे zero basically if statements का if statements का खेल है सारा तीन चार if statements लगेंगे question solve हो जाएगा ठीक है तो अब देखो अगर ये case नहीं है ये case नहीं है अगर minus one भी zero या तो अगर ये case नहीं है and या आपर ठीक है अगर ये case नहीं है तो इससे क्या पता चलता है इससे दो चीज़े के निकलती है कि या तो bad equal to one है and minus one count equal to zero है और दूसरा case क्या निकलते है या तो bad equal to 0 minus 1 count greater than 0 है यह वाला case तो है यह वाला case अगर है तो इसमें तो सीधा आपको yes print कर देना है यहाँ पर 1 print कर देना है क्योंकि देखो आप 1 0 के साथ कोई भी bad element लगा लो कोई भी 3 ले लिया तो 1 into 3 है 3 into 3 है 3 into 0 into 1 0 है ठीक है तो यह यह बनाएगा ही बनाएगा यह हमेशा close double multiplication होगा ही होगा ठीक है पर इस case में देखो इस case में देखो यह जो bad equal to 0 minus 1 greater than 0 है अब minus 1 greater than 0 का क्या मतलब है कि देखो यार यहाँ पर 2 case हो सकते हैं यहाँ पर भी 2 case हो सकते हैं कि अगर minus 1 count हमारा greater than equal to 2 है तो array में 1 होना चाहिए अगर 1 नहीं है तो close double multiplication होगा ही नहीं कि देखो minus 1 into minus 1 क्या बनाएगे 1 बनाएगे और उस array में minus 1 होना चाहिए तो basically उस array में 1 होना चाहिए तो यहाँ से क्या निकालते हम कि क्या 1 है 1 present है अगर 1 present है true तो तो यहां से 2 चीज़े निकलती है 1 count greater than 0 1 count greater than 0 और यह है 1 count equal to 0 ठीक है अगर ऐसा है तो हम क्या करेंगे 1 count greater than 0 है तो minus 1 into minus 1 minus 1 बना रहे है और bad भी कोई element नहीं है bad equal to 0 है तो हम क्या बोलेंगे 0 बोलेंगे 1 बोलेंगे हापे कि यह case बन जाएगा और अगर 1 count equal to 0 है और minus 1 जादा है 0 से तो minus 1 into minus 1 तो 1 बना देंगे ना तो मतलब close under multiplication नहीं हो उसमें 1 add करना पड़ेगा इसमें 0 डाल देंगे ठीक है कि नहीं यह possible नहीं है और अगर यह case बनता है कि minus 1 count less than 0 है less than 1 है minus 1 count less than equal to 1 है तो इस case में तो सिर्फ answer true ही होगा ठीक है इस case में answer हमेशा true ही होगा क्योंकि देखो minus 1 count minus 1 एक बार आ रहा है है ना 1 एक बार आ सकता है 0 एक बार आ सकता है good कितनी भी बार आ सकते है 1 और 0 तो perfectly good है minus 1 थोड़ा bad भी है तो 1 0 1 0 कितने मर्जी डाल लो तो अगर minus 1 1 एक बार आ रहा है तो भी minus 1 into 1 minus 1 बना सकता है और minus 1 अगर आ ही नहीं रहा तो ये तो good तो बना ही रहे है है ना तो ये हर case में one answer देंगे ठीक है तो देखो इस ऐसे case में जब ज्यादा if statement confused हो रही हो और ऐसा graph बना लहना चाह座 है इससे बता चल रहा है कि हम कैसे elements को divide कर रहे है कैसे हम test cases को divide कर रहे है ठीक है तो ये हमारा पूरा solution है ठीक है ये हमारा पूरा solution है अब इसी को हम if statements में तब्दील Hudson कर देंगे इसी को हम if statements में convert कर देंगे और देखेंगे ठीक है अब इसके code को देखते हैं इसके code को देखते हैं तो यह हमारा code है question को solve करने के लिए ठीक है basically 4-5 statements ही है इस code को explain करता हूं ठीक है ज्यादा पुछ code करने के लिए इसमें है नहीं बस if statements ही है और सारी logic तो हम graph बना के देखी चुके है ठीक है तो इसको एक बार convert करता हूं एक minute इसको बोड पर ले आते हैं कि देखो कि देखो कि देखो अब इस पर अट्रेट करते हैं देखो scanner scan करेगा test cases लिए test cases greater than equal to zero तो हम इस loop को चलाते रहेंगे test case के लिए हम end लेंगे फिर एक bad count ले रहे हैं minus one count ले रहे हैं one count ले रहे हैं और zero count ले रहे हैं one count और zero count से इतना फरक zero count से तो कोई फरक नहीं बढ़ता ऐसे और फिर भी मैंने ले लिया ठीक है देखो आप इस loop में क्या होगा इस loop में हम एक index हम जितने भी array को input करवा रहे हैं basically उसको किसी कहीं पर store नहीं कर रहे हैं बस इनको increment कर रहे हैं देखो X को हम input लेंगे अगर X equal to minus one है तो of course minus one count को increment कर देंगे X equal to one है तो one count को increment कर देंगे X equal to zero है तो zero count को वरना bad count को increment कर देंगे मतलब ना तो X minus one था ना तो X one था ना तो X zero था तो मतलब less than minus one था less than minus one था comma zero comma one और greater than और greater than जो हमारा number है वो या तो greater than वन था ठीक है जो भी हमारा X है वो X इस range में कहीं पर लाइँ करता है तो basically क्या है basically इस सब क्या मतलब है कि देखो इस सब क्या मतलब है कि यहां पर हमने bad count को increment कर दिया तो basically circular वह हैं annat यही सेम लॉजिक यही सेम बते चाहिए अ इसको एक बाड ऑप मैं ग्राफ के साथ ही लेकर चलता हूं और ही पर समझाता हूं क्राफ के साथ ही लेके समझाता हूँ पुद देखो कर ग्राफ को थोड़ा छोटा कर लेते हैं जो हमने ऐसे ईगराफ बनाया अबना यह कि इसमेंस द्रेट इसको थोड़ा छोटा बिलेंगे हैं है मैं एक बनाट गार है है कि स्काइब की छोटा कर लेता है और इसके साथ देते हैं और यह लोंको साइट बंटनी हैया त violating अगर नहीं अंग साट्स अन और शीड़र sigque कर दो ठीक है यह कंडिशन होगी तो यहाँ पर ही टर्मिनेट हो जाएगा ठीक है अब अगर हम इस इस वाली statement के आगे बढ़ चुके हैं मतलब bad count less than equal to one है ठीक है तो हम इस case में आ गए है और अब यहाँ पर चेक करेंगे क्या bad count equal to one है of course या तो equal to one होगा है ना या तो zero होगा अगर bad count greater than one है and minus one count greater than zero है bad count greater than zero है and minus one count greater than zero है मतलब यह वाली condition तो आप zero print कर दो यहाँ पर मैंने zero print कर दिया ठीक है अब इस वाली else if condition के आगे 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 ना हम तो मतलब यह यह तो नहीं है possible ठीक है तो हम यहाँ यहाँ पर क्या चेक कर रहे हैं अगर bad count equal to one है and minus one count equal to zero है ठीक है अगर bad count equal to one है and minus one count equal to zero है तो आप क्या करो आप one print कर दो यहाँ पर one print कर दो ठीक है हमने one print कर दिया है ना अब क्या है अगर हम इस वाली statement के भी आगया आगया इस वाली statement के आगया मतलब इधर आगया है ना तो इसका गया minus one count greater than 0 हम इस condition में आ गए, इस condition में हम इस दो रास्ते हैं या तो इधर जाएंगे या तो इधर जाएंगे या हम इधिन कुछ चेक करते हैं क्या minus one count greater than equal to 2 है? हाँ है और उसके साथ ही क्या one count greater than zero है? one होना चाहिए, अगर है, तो one print कर दो ठीक है और अगर minus one count greater than equal to two है and one count equal to zero है मतलब इधर आ गए तो मतलब zero print करतो यहाँ पर zero print करपा दिया else मतलब यह था ही नहीं ऐसा कुछ तो हम इधर आ जाएंगे और इधर जाके तो one print होई रहा है अग जगा पर ठीक है यह था कि इसको कैसे solve कर रहे हैं और उम्मीद करता हूं आपको समझाया होगा समझाया होगा तो वीडियो को like करो and till the next video drops keep watching pep coding